प्यारे बच्चों, आज के वीडियो में आपको फ्लोरल फार्मूला एंड फ्लोरल डाइग्राम यानि पुस्प मान चित्र और पुस्प रेखा चित्र के बारे में बताए जाएगा तो फ्लोरल फार्मूला किसे करते हैं पुस्प में पुस्प के अंगों की संख्या और उनकी स्थित को जब हम एक समी कर्ण के द्वारा लिखते हैं या व्यक्त करते हैं तब उसे हम फ्लोरल फार्मूला करते हैं और इसी फ्लोरल फार्मूले के अंसार पुस्प के अंगों की संख्या और उनकी स्थित को जब हम चित्र के दौरा या रेखा चित्र के दौरा प्रदर्शित करते हैं तब उसे हम फ्लोरल डायग्राम कहते हैं इसके बाद फ्लोरल हार्मूला पुस्प सूत्र में पुस्प के अंगों और उनकी स्थित्र को कुछ चिंद्रों के दौरा ब्यक्त किया जाता है जिसका उत्योग हम फ्लोरल हार्मूला में करते हैं अब जैसे ब्रैक्तिये ब्यार लिखा है ब्यार का मतलब ब्रैक्तिये जब पुस्प में सापत्र पाया जाता है तब उसे हम ब्रैक्तिये करते हैं सापत्री इवी आर इब्रैक्तिये आसापत्री जिस पुस्प में सापत्र नहीं बायाता उसको इब्रैक्तिये आसापत्री कहते हैं यहां पर यह चिन्द बना है इसका मतलब यह मेल पावर इस्टै मिनेट क्योंकि इस्टैमेंट पाए जाता इसी इसको इस्टै मिनेट करते हैं मेल पावर है और यह चिन्द जो है इसको हम इस्टिलेज करते हैं कि मेल पावर इसके बाद यहां पर जो प्रदर्शक किया गया है इसको हम बाई सेक्सवल उबहर लिंगी जब मेल और फीमेल पार्ट एक ही पुस्ट पर पाए जाएं तर उसे हम बाई सेक्सवियल या उबहर लिंगी करते हैं इस चिन्द को हम एक्टिनो मार्फित त्रिज्जा सम्मीत पुस्प में जब पाई जाती है तो इसको हम एक्टनोमार्फिक करते हैं इसका सिंबल यह अगर इस तरह से सिंबल है इसको जाइगोमार्फिक एक जाइगोमार्फिक करते हैं आपको पहले एक्टनोमार्फिक और जाइगोमार्फिक के बारे में बताया गया है EP, EP का मतलब होता है EP chalyx EP chalyx माने अनुबाहेदल बाहेदल के बाहर ही जब छोटी छोटी पत्ती की तरह रचनाय होती है तुसे EP chalyx करते हैं ये गुरहल में पाया जाता है बाकि अपनी में नहीं पाया जाता है के के भी उस होता है कैलिक्स कैलिक्स और यहां जो कैलिक्स होगा ये पाली से प्लस पाली से प्लस यानि कि ये सतंत्र है जुड़ा नहीं है इसलिए इसको पाली से प्लस कहते हैं यहां पे कोश्टक के अंदर है इसलिए इसको कैलिक्स गायमो शेपलस यानि ये अंदर से नीचे की तरब से कैलिक्स जो जितने भी इसकी क्या होती है शेपल सब जुड़े होते हैं तब उसे हम गायमो शेपलस कहते हैं इसके बाद सी के मतलब करोला करोला और यह करोला प्रिठक प्रिठक है इसको पाली प्रिटलस पाली प्रिटलस करते हैं और यहां पे कोश्ट्रक के अंदर जो सी लिखा है तो हो जाएगा करोला गैमो प्रिठलस सी और यहां पे क्रास बना है इसका मतलब करोला प्रिठक प्रिठक हैं क्रूसी फार्म क्रास रूपी क्रूसी फार्म करोला के बारे में आपको अगले वीडियो में बताया था पी का मतलब होता है पेरियंद पेरियंद आपको बताया थे जब सेपल और पेटल में समानता हो कोई अंतर ना हो तब उसे टेपल करते हैं और टेपल के समूर को पेरियंद या पारिदल पुझ करते हैं कि एक का मतलब होता है एंडूसियम कि एंडूसियम मीज यह जायान कहलता है और एक को जब हम कोश्टक में कहते हैं कि बंद करते हैं तब इसको हम एंडूसियम मोना डिलफस एक संगी करते हैं इसके बाद कि यह जिन है जैसे जब दो अंड़कों और इस पर भी जान लगे हों तब इसको बाई कार्पेद्री कि बाई लाकुलर गाइनूसियम विद पेराइटल प्लेसेंटेशन को ब्यक्त करता है इसका वाड़न हम पहले कर चुके हैं इसके बाद यह जो फिगर है बाई कार्पेद्री बाई बाई लाकुलर गाइनूसियम विद बेसर प्लेसेंटेशन पाधारी विजान लियास को ब्यक्त करता है इसके बाद यह जो जिन है इसको मदर एक्सिस करते हैं मदर एक्सिस का मतलब जो इस्टिम है इस पर पुस्प लगा है तो यह बाद मदर एक्सिस को दर्साता है यह इस तरह से सेपल को हम पर दर्सित करते हैं जब फ्रोरल डाइग्राम बनाते हैं और यह पेटल पेटल विच नेक्टर ग्लैंड जब नेक्टर ग्लैंड के साथ होता है इस तरह से इसका हम वालन करते हैं यह पॉइंट है और इस तरह से चिंद है तब इसको इस्टेमिनो दिया सिष्टराइग है और इसमें दाई ठीकस इस्टमें जब पराग्रा मीक्रीं दो कोष्ट हों और चार चेमबर हों तब से दाई ठीकस करते हैं tara एनी फॉर्म या ब्रिक तक कहते हैं ब्रिक या किड्नी क्या से जान करता है और ये गुड़हल में कपास में आज में ऐसा पाए जाता है इसके बाद ये मोनो कार्पेजरी एक टपी गाइनुसियम विट मार्जिनल अगर लिसेंटा पर विजान लगे होते हैं तब उसे मार्जिनल प्लेसेंटेशन करते हैं मोनो कार्पेजरी एक टपी गाइनुसियम विट बेस्टल प्लेसेंटेशन आधारी विजान नियास के लिए इस चिन्द का अप्रयों करते हैं इसके बाद अब हम इन चिन्दों को याद करके कैसे हम फ्लोरल फार्मूला पुस्ट मांचित्र का निर्मार करते हैं जैसे बीयार का मतलब पुस्ट में सहपत पाई जाता है इसके बाद ये जो पुस्ट है बाइसेक्स्वल या मेल और फीमेल दोनों जंगनंग एक ही पुस्ट पर पाए जाते हैं और वह पुस्ट कि ऐसा होगा है इसके बाद के फाइफ सी फाइफ पिछा गया है कि ये फाइफ का मतलब कैलिक्स फाइफ है और सभी प्रिठक प्रिठक है प्रिठक बाइजली इसी लिए ये फाइफ इस तरह से लिनोट किया जाता है सी फाइफ यानि जो दर है पिटल पिटल की संख्या पांच है और सभी प्रिठक है तो इसको हम प्रिठक दली या पाली पिटलस कहते हैं इसका मतलब जो आइंडूसियम है इस्ट्रमेंस इनकी संख्या अनंत है और जी आगे फाइफ पोस्ट्रक में बंद है और नीचे एक लाइन है जी माने गाइनुसियम गाइनुसियम माने अन्दासय से संबंदित है और फाइफ माने पेंटा कार्पेजरी पांच अंडपी है और पोस्ट्रक के अंदर का मतलब सिंकार्पस युकतांडपी है सभी अंडप आपस में जोड़े है नीचे पाई है इसका मतलब ओवरी सुपीरियर इस तरह से हम फ्लोरल फावूला का मिर्मार करते हैं इन चिन्नों के दौरा तो किसी भी पुस्ट्रक के वर्ड़न में हम फावूला बना सकते हैं यह पेंगली तयार है इसके बाद हम इनहीं चिन्नों के दौरा हम रेखा चित का निर्मार करते हैं इसे हम फ्लोरल डायग्राम करते हैं पुस्ट मालचित्र अब सरप्रथम यहां दिखा गया है मदर एक्सिस ओजय का वह भाव जहां पर पुस्ट जुड़ा होता है उसे मदर एक्सिस करते हैं और बाहरी चक्र में यहां पर एक दो तीन चार पांच पांच बाहदल या स्विपल दिखाए गए हैं और सभी एक दूसरे से जुड़न हैं तो यह बजाएगा गैमो से पलस संयुक बाहदली और अगर यही अलग-अलग हो जाए यहां जुड़ा ना रहे तब उसे पाली से पलस कहते हैं इसके बाद यहां पर जो दल हैं दल भी पांच है और जब दल पांच है यहां पर जैसे दिया गया है दल की संका पांच और सभी अगर एक दूसरे से जुड़े हैं तब इसको गैमो पेटलस कहते हैं गैमो पेटलस कहते हैं युक्त बाहदली और अगर यही जुड़े ना हो तब इसे पाली पेटलस पाली पेटलस कहते हैं इसके बाद इसमें जैसे इस्टमेंट की संक्षा पांच दिखा गया है और यह दी कोश्टी है यानि डाई ठीकस यानि प्रतेग इस्टमेंट के पराग कोश्ट में दो कोश्ट है और प्रतेग कोश्ट में दो चैंबर होते हैं यह दाई ठीकस का चिंद्ध है अंदर की और यह दिखाया गया है अंदासरे अंदासरे में सिप्टम बना है और इस तरह से यह पिंटा कार्पिद्री है कैसा है पिंटा कार्पिद्री है और नीचे की योग यहां पे ब्रैक्ट दसाय गया है सह पत्री तो इस तरह से प्रेमिली को याद करके हम तोरल फार्वुला बना सकते हैं और फेमिली और फार्वुला अगर तयार है तो प्रोरल दाइग्राम बना सकते हैं तो यह दिखिए अगले वीडियो में आपको फ्लावर पार्ट और इंप्लोर सेंस तथा कैसे प्रोरल फार्वुला और प्रोरल डाइग्राम बनाया जाता है और उसके जो सिंबल्स थें उनके बारे में बताया गया तो आज आप ध्यान से इसको देखिए कैसे थेमिली का वर्डन किया जाता है तो आज थेमिली लिलियेसी का हम वर्डन करेंगे लिलियेसी फेमिली में इजांपुल एलियम सेपा उनियन या प्याज और आता है लांसुन एलियम सताइवं ये दो लिलियेसी फेमिली में इसके बाद प्याजी भी लिलियेसी फेमिली में आता है तब इसका देखिए कैसे साथ टर्मिनौलागी के द्वारा सब्धावलियों के द्वारा इसका वर्ण किया जाता है और इसमें पहला है हैविट हैविट बने हैविटार्ट वास अस्थान हैविट के बारे में तो एक कल्टिवेटेट हर्व एक हर्व है कल्टिवेटेड यानि किसी के द्वारा इसको उत्पन्द किया जाता है खेती की जाती है इसको कल्टिवेटेड हर्व करते हैं साथ है रूट जो जड़ होती है जड़ इसमें एडवेंट टिटियस अपस्थानी या थाइब्रस रूट सिस्टम हता है एडवेंट टिटीयस का मतलब हता है कि पवज्ग के किसी भी भाग से जब जड़े निकलने लगती हैं तब से करते हैं और फाइब्रस में क्या होता है जब रेड़ गिल से प्राइबरी रूट निकलता है तो वह नष्ट हो जाता है और फिर उसके अस्था से पतली-पतली धागे जैसी रचनाएं निकलते हैं उसको हम फाइब्रस रूट कहते हैं इस्टेम अंदर घ्राउं के अंदर ट्यौनिकेटेड बर बल्ब के रूप में पाए जाता है लीज रेड़ किल रेड़ किल मूली इसका मतलब है क्योंकि बल्भ है भून के नीचे पाएजाता है जड़ की तरह कर सकते हैं ये इसको के सिलिंड्रिकल ज्लील के कर सकते हैं इसकी बेलकार जैसे राउंटेड़ गौतर मेश सीधिंक हालो जो अ सावर्ण की तरफ कौता है और अंदर हो रिक्त होता है से फालो करते हैं इसकी लीप अंदर की ओर अलो होती है यानि रिकतस्थान होते हैं इसके बाद पुष्प पुष्प क्रम आपरेंटली टर्मीनल अंबल सीट्स पर अंबल चाता के आकार की रचना को प्रदसित करता हैं यहाँ पे आप देखें उसका जो पुष्प है अंब्रेला की तरह है इसकी तरह है इंदे इसको इन फ्लोर्शंस कैसा हाजाएगा अम्बेल आन एस्पेसल लीफलेस काल्ड इसकेप लीफलेस रचना होती है जिससे हम इसकेप करते हैं इस तरह से रचना होती है इसको इसकेप करते हैं तू तू थ्री मेंब्रेनस ब्राइट जिल्ली जैसे सहपत्र दो से तीन की संच्छा में होते हैं फिर हम फ्लावर का वर्णन करेंगे फ्लावर कैसा है ब्राइट ये सहपत्री इसमें सहपत्र पाए जाता है जिसके कचसे पूस्प का निर्मार होता है यानिसके कचसे पूस्प निकलता है पत्ति की जैसी रताहर होती है या रुपाम्तर भी होता है उससे ब्रैक लिए पेड़ी सीलें यानि इसमें पूस्प ब्रिंद पार जाता है इसलिए इसको पेड़ी सिलेट करते हैं सर्पुस्ट ब्रिंद ऐक्टिनो मार्फित त्रिज्जा सम्मित पढ़ियत यानि किसी भी कुस्ट को किसी भी त्रिज्जा पर दो बराबर भागों में पाटा जा सकता है इसलिए इसको आएक्टिनो मार्फित करते हैं इसके बाद कंप्ली यानि कुस्प के सभी भाग इसमें उपस्थित होते हैं इसलिए इसको कंप्ली फ्लावर करते हैं हर्मा प्रोडाइप या बाइसेक्सवल उभल लिंगी होता है यानि नर और मादा दोनों जननन एक ही कुस्प पर पाये जाते हैं इसलिए इसको बाइसेक्सवल या हर्मा प्रोडाइप करते हैं हाइपोगाइनस अधो जाय यानि कि इसका जो पुस्प का पार्ट होता है अंडासय के नीचे से निकला होता है इसलिए इसको हम हाइपोगाइनस करते हैं त्राइमिरस इसमें जो रूंह वोते हैं वो तीन दिकर्णत के रूप में पैए जाते हैं जैसे इसमें और है्चर निरस करते कि इसके बात परिदल पुन पेरियंथ के बारे में आपको बताये थे कि जब बाहँदल और दल तोनों में समानता हो तब उसे हम पारिदल या टेपल कहते हैं और टेपल के समभ को हम पेरियंथ कहते हैं पारिदल पुन तो टेपल की संख्या इसमें 6 होती है और I arrange into one 6 टेपल दो चक्रों में बेवस्थित होते हैं प्रतेज चक्र में 3 होते हैं इसके बाद गैमो फिल्लस यानि जो टेपल होते हैं टेपल नीचे की ओर्ण से आपस में जुड़े होते हैं तब इसे हम गैमो फिल्लस कहते हैं इंप्री-केट एस्टिवेशन इंप्री एस्टिवेशन मने कोरशादी बिन्यास आपको बताया ठे कि यहां पर कोरशादी बिन्यास इस तरह से बता है जब एक इक्याई का छोड दूसरे इक्याई के छोड को ढखे रहता है इस तरह से यहां पर दो यूनिक देखिए अंदर की ओर और दो यूनिक बाहर की ओर हैं इसे हम इंप्री केट करते हैं यहां पर दिखिए यह यहां पर यह अंदर है यह अंदर की ओर यह बाह दो यह बाहर की ओर है तो इस तरह से जो आइस्टिवेसन होता है उसको हम इंब्री केट करते हैं इसके बाद आयंडूसियम पुमंग आपको बताये थे पहले कि पुमंग पुंकेसरों के समूह को पुमंग गया आयंडूसियम कहते हैं तो यहां पे इस्टमेंज सिक्स छा पुमंकेसर होते हैं इन टू वर दो चक्रों में आफ त्री एक चक्र में तीन इस्टमेंज होते हैं इपी फिल्लस इपी फिल्लस माने क्या होता है जग जो टेपल होता है टेपल यज एंडूसियम से जुड़ा है यहां देख रहे हैं एंडूसियम से जग टेपल जुड़ा होता है तब उसे इपी फिल्लस करते हैं आयंथर लॉंग एंथर लंबे होते हैं डाइप ठीकस वी कोष्टी होते हैं यानि पराद कोस्ट में दो कोष्ट होते हैं प्रतेक कोष्ट में दो चैंबर होते हैं डार्सी फिक्स्ट and इंट्रोज डार्सी फिक्स्ट लग जब आपको बताये थे जब परागफोस से फिलामें उसके आधार से त्रिष्ट भाग डार्सल साइट से जुड़ा हता है तब उसे हम डार्सी फिक्स करते हैं आइण इंट्रोज इंप्रोर्स बाने जब पुस्प का भाग या पुस्प ये पराक्त कोस जब पुस्प के अंदर की ओर खुला हो तब उसे इंप्रोर्स कहते हैं पता है डायनूसियम जायां जायां आपको अने कार्पिल के संजोजन याने कार्पिल जब मिलते हैं तब उसे डायनूसियम कहते हैं यह फीमेर पार्ट होता है जायनूसियम कैसा है ट्राइक कार्पेद्री ट्री अंडपी इस तरह से प्री अंडपी उता है ट्राइकार्पेजरी सिंकार्पस यानि प्रटेक अंडप आपस में जुड़े रखते हैं जिसे हम सिंकार्पस या हिंदी में युक्तांडपी कहते हैं सुपीरियर ओबरी उर्दवर्ती अंडपस यानि जब कुस्प के सभी पार्ट अंडपस के नीचे से निकलते हैं तो अंडपस उपर होता है जब अंडपस उपर हो और उसके सभी कुस्प के पार्ट नीचे से निकलें तब ओबरी सुपीरियर कहलाती है त्राई लापलर त्री कोष्ठी तीन कोष्ठ पाये जाते हैं एक्जाई प्रेसेंटेशन अच्छी बीजान दिन्यास होता है केंद से बीजान लगे होते हैं इस्टाईल साथ वर्थिका छोटी होती है और स्टिगमा माइणूस्ष। इस्टिगमा बहुत छोटा होता है। अब आता है फ्रूट फ्ल कैट्सूल प्रकार का होता है, संपुल फ्ल होता है। इसके बाद फ्लोरल हार्मूला पुस्प सूत्र अब यहां पर देखिए जो पुस्प का वर्डन सब्दानियों के द्वारा पिया गया है अब उसी को एक समी प्याण में व्यक्ट किया जाता है तब इसे हम फ्लोरल हार्मूला करते हैं जैसे ब्रेट बीया सहपत्री यानि इसमें सहपत पाय जाता है यहां पर भी आप देखिए लिखा है ब्रेट यह सहपत्री इसके बाद आइक्टिनो मार्फिक त्रिज्जा सममिन यानि पुस्प को किसी भी त्रिज्जा पे काटा जाये तो दो बराबर भागों में बढ़ता है तो इसको इस तरह से दिनोट किया जाता है इसके बाद यह है बाइसेक्सवल उभय जिंगी है यानि मेल और खिमेल दोनों एक ही कुछ पर पाये जाते हैं इसके बाद है पेलियंद चूंकि इसमें जो सिपल और पिटल है दोनों में कोई अंतर नहीं होता इसी लिए इसको टेपल कहते हैं और टेपल के समुझ को पेरियाद करते हैं इसी लिए यहां पर पी से इसको इनोट किया गया है और इस तरह से टेपल आपको बता गया है टेपल कितने होते हैं 6 होते हैं इतने होते हैं 6 होते हैं और इस तरह से यहां पर आप जिखिए तेपां 6 आरेंग इंटू 1 आप 3 इच यानि प्रतेख में 3 3 दो चक्र में 3 प्लस 3 कर दिया गया है और दोनों को पुष्टक के अंदर रखा गया इसका मतला गयमोफिलस यानि आपस में यानि जुड़े हैं इसको गयमोफिलस इसके बाद जो एंडूसियम होता है इस्टमेन और दो चक्र में होते हैं 3 प्लस 3 यहां पर एंडूसियम गया है इस्टमेन 6 इंटू वर्लाफी 3 यानि 3 प्लस 3 और EP फिलस यानि जो एंडूसियम है वो टिपल से या पेरियन से आधा से जुड़ा होता है इसको EP फिलस कहते हैं इसके बाद गयनूसियम जायां तीन का मतलब है कोश्टक का मतलब है कि आपस में जुड़े हैं इसको हम सिंग कार्पस करते हैं युग तांडपी और नीचे जो रेखा है इसका मतलब ओवरी सुपीरियर है इस तरह से फ्लोरल खार्मूला को दिखा जाता है अब हम प्लोरल डायग्राम के बारे में बताएंगे जैसे आपको पहले बता गया था यह उपर मदार आएक्सिस है और जो टेपल है टेपल की संग्छा 6 है वाण टेपल में इंडरी केक एस्टीबेशन है यानी पूर चादी इसके दोनों को अगल बज़ल के जोनों इस्तरफ में इस तरह से ने जौनों इस तरह से ने हएं इसके इंडरी केंस पिर फिर इसके बाद 2 चक्र में हैं ये अंदर में 3 और बाहरी चक्र में 3 होते हैं और सभी एक दूसरे से बुड़े हैं इसका मतलब गयमोखिल्लस इसके बाद इसमें तीन-तीन की संख्या में 2 चक्रों में इस्टमेंस होते हैं इहाँ पे दो चक्र में एक, दो, जति- Правे टो में वोन है और यह ही इस्सवर से जुड़ में होते हैं जो की यहां आपको जिखाए गया है इसके बाद गाइनुसियम, ट्राइकार कदरी, ट्री अंडफी, वान, टू, ट्री, तीन अंडफ हैं और इस पर मध्य में एक्जाई प्रेसेंटेशन और इस पर बीजान लगे होते हैं, नीचे की ओर ब्रैक्ट को दिखाया गया, साफपत को दिखाया गया है, ठीक, इस तरह से आप इसको तयार कर सकते हैं, धन्यवाद.